आप देखे होंगे कथाओं में अच्छी नींद आती है, आती है, सही है, Am I right? क्यों नींद आती है कथा में? आपने अनुभव किया होगा 3 घंटे कम से कम जो नींद कथा में आती वो नींद की टैबलेट खाने के बाद भी नहीं आती। यहाँ तो ठीक है, खैर हॉल है, खंबे वंबे नहीं है, <laughs> वरना अपने इंडिया में तो बड़े पांडाल होते, खंबे लगे होते, जैसे आओ महाराज पीछे टेक लगी, 3 घंटे की जो समाधि लगती है, लास्ट की आरती हो जाए पता ही ना चले, इतनी नींद आती है। और हम तो एक बात कहते हैं भाई, कथा में अगर नींद आती है तो ये भी बुरी बात नहीं है। क्यों? हमारे जन्म जन्मांतर की इतने पाप हैं कि हमारे सर पर बैठे हुए हैं, पापों की गठरी लेके हम चल रहे हैं, पापों की गठरी लेके चल रहे हैं। और जब कथा सुनने से वो पाप कटने लगते, क्षीण होने लगते हैं, तो कहते हैं ये मन शांत होने लगता है, इसे शांति मिलने लगती है। तो कोई बात नहीं, धीरे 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 कहीं ना कहीं ये मन अवश्य लग जाएगा। आदत बस होनी चाहिए, हैबिट बननी चाहिए हमारी। गोस्वामी जी ने अद्भुत ग्रंथ की रचना कर दी। और देखिए, दर्शन करिए, भगवान राम, भरत जी, लक्ष्मण जी, शत्रुघ्न जी, जितना राम दरबार है, भगवान राम के जीवन में जितने पात्र हैं, मंदिर आपको शायद ही किसी का दिखाई पड़े। कहीं आपने भरत जी का देख लिया, लक्ष्मण जी का देख लिया तो देख लिया, पर एक पात्र है जिसका मंदिर हर जगह है, और वो कौन है? वाह, श्री हनुमान जी महाराज है। क्यों है इनकी पूजा हर जगह क्यों होती है? क्योंकि हनुमान जी राम जी तक जाने वाली सीढ़ी है। हनुमान जी राम जी तक पहुंचाने वाले हैं। राम जी की पूजा न भी करो, अगर इनकी कर लो तो ये पहुंचा देंगे संदेशा। जैसे मंदिर में दर्शन, कहीं मंदिर में आप दर्शन करने जाएं और वहां जाने के बाद कुछ पुलिस वाले या कुछ लोग खड़े रहते हैं, उनसे आप सोर्स लगाते हैं ना, भाई साहब मुझे दर्शन करा दो जरा, तो वो जाकर के अपने बड़े अधिकारी से बात करके दर्शन करा देते हैं। ठीक उसी प्रकार से हमारे हनुमान जी हैं, ये भी राम जी तक पहुंचाने की सीढ़ी है, ये भी हमारे राम जी तक पहुंचा देते हैं।